दोस्तों अगर आप GeM portal इस्तेमाल करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि GeM portal पर जब रिपेयरिंग की बात आती है, किसी भी प्रोडक्ट को, किसी भी मशीनरी को जब हमें रिपेयर करवाना होता है तो वो रिपेयर हम GeM के थ्रू करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं, उसके बारे में हम जो है यहाँ बात करने वाले हैं दोस्तों। तो GeM पर अभी अगर हम रिपेयर की बात करें तो बहुत सारे मशीनरी हैं जिनका रिपेयरिंग अवेलेबल नहीं है GeM पे, और स्टार्टिंग हुई है अभी, बहुत कम चीज़ें हैं जिनको आप GeM के थ्रू रिपेयर करवा सकते हैं। तो जिन चीज़ों को आप GeM से रिपेयर नहीं करवा सकते हैं उनके लिए भी जो जैसे कि प्रोडक्ट होता है, Non availability certificate होता है, उसको हमें यहाँ क्रिएट करना पड़ता है। तो अभी हम यहाँ बात करने वाले हैं दोस्तों कि कई लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि अगर हम किसी भी प्रोडक्ट का या सर्विस का Non availability certificate बना लेते हैं तो वो कितने दिनों तक वैलिड होता है, उसके बारे में भी बात करेंगे। चलिए पहले मैं पोर्टल को लॉगिन कर लेता हूँ और लॉगिन करने के बाद जो है हम जो है कोशिश करते हैं कि जो रिपेयर है, मशीनरी रिपेयर है, उसका Non availability certificate बनाने की कोशिश करेंगे। उसको बनाने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि सर्टिफिकेट एक बार जनरेट हो जाता है तो उसकी वैलिडिटी क्या होती है। तो यहाँ पे देखेंगे आप, लॉगिन करके पोर्टल पे आ गया हूँ और जब जब आप डैशबोर्ड पे होते हैं तो डैशबोर्ड पे यहाँ पे आपको एक लिंक मिलता है GeM अवेलेबिलिटी रिपोर्ट। तो जब आप इस पर जाते हैं, इससे रिलेटेड दोस्तों मैंने और भी वीडियो बना रखी है, आप उन वीडियो को भी जा करके देख सकते हैं, मैंने लिंक जो है नीचे दिया हुआ है। तो इस तरह से इस पे आने के बाद यहाँ पे आपको दो तीन बटन मिलते हैं जिसमें आपको क्रिएट मैनुअल रिपोर्ट होती है और क्रिएट बल्क रिपोर्ट होती है। बल्क रिपोर्ट के बारे में दोस्तों अगर आपको जानना है तो आप कमेंट में बताइएगा, मैं इसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। अभी मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, क्रिएट मैनुअल रिपोर्ट में हम जाने वाले हैं। तो जब हम क्रिएट मैनुअल रिपोर्ट में जाते हैं तो यहाँ पे आपको Non availability certificate generate करना होता है। आपको पता होगा कि बहुत ही आसान चीज़ होती है ये जनरेट करना। यहाँ पे आपको नाम डालना है, मतलब कि अपनी रिपोर्ट का नाम डालना है, जैसे कि मशीनरी रिपेयर में मैं डाल देता हूँ। ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है कि अगर दो तीन प्रोडक्ट हैं तो आप एक साथ एक सर्टिफिकेट बना सकते हैं। कई लोग क्या करते हैं, हर प्रोडक्ट का अलग अलग सर्टिफिकेट बनाते हैं। तो आप कोशिश करें कि अगर आप दो तीन प्रोडक्ट हैं एक साथ सर्विस के लिए है या परचेज़ के लिए है या फिर उसका Non availability certificate निकाल रहे हैं जिसकी सर्विस आप लेना चाहते हैं, तो आप सबको एक साथ ऐड कर सकते हैं और एक बार में ही सर्टिफिकेट बना सकते हैं। अभी मैं यहाँ तीन मशीनरी है, तीनों मशीनरी का एक साथ जो है सर्टिफिकेट बनाने वाला हूँ। आप यहाँ पे देखिए मैंने रिपोर्ट का नाम डाल दिया है। अभी मैं प्रोडक्ट का नाम डाल रहा हूँ, जो चीज़ मुझे रिपेयर करवानी है।
तो ये मेरा प्रोडक्ट है और ये भी अवेलेबल नहीं है अभी तक GeM पे, इसके इससे रिलेटेड कोई भी रिपेयरिंग अवेलेबल नहीं है। तो हम पहले इसको क्लियर कर देंगे, डिडंट फाइंड क्लिक करेंगे, यहाँ यस करेंगे और उसके बाद आई सर्टिफाई पे क्लिक करना है और ये आपकी तरफ से सर्टिफाई किया जा रहा है कि ये अवेलेबल नहीं है। और दूसरा फिर देखिए यहाँ पे एक ऐड हो गया। अब दोबारा मैं ऐड मोर पे करता हूँ और फिर से दूसरी जो मशीनरी है उसको डाल देते हैं। यहाँ पे भी सेम प्रोसीजर रहेगा, डिडंट फाइंड करना है लास्ट में। अगर अवेलेबल नहीं है, अवेलेबल होगा तो दिखा देगा, नहीं होगा तो आपको डिडंट फाइंड ऑरेंज बटन पे क्लिक करना है। इस तरह से आई सर्टिफाई दो हो गया। अभी हम तीसरा यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। तीसरी मशीन जो है, तीन मशीन मुझे रिपेयर करवानी है और तीनों का जो रिपेयरिंग है वो GeM पे अवेलेबल नहीं है। तो सेम प्रोसीजर के साथ इसको भी मैं ऐड कर दूंगा। तीन मशीनरी मेरी ऐड हो जाएगी यहाँ पे। ये तीन मशीनरी ऐड होने के बाद दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि जब आपकी रिपोर्ट बन जाती है और सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर लेते हैं तो डाउनलोड करने के बाद उसकी एक वैलिडिटी होती है, उसी पीरियड में आपको इसको रिपेयर करवाना होता है, इस सर्टिफिकेट को यूज़ करना होता है। अगर वो पीरियड ख़त्म हो जाता है, वो वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है, तो आपको दोबारा से सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, दोबारा आपको सर्टिफिकेट जनरेट करना होगा, अदरवाइज़ आपका बिल प्रोसेसिंग में प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे देखिए रिपोर्ट बन चुकी है। अभी मैं इसको डाउनलोड करूँगा। डाउनलोड करने के बाद इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी, फिर हम पीडीएफ फाइल में चलेंगे और वहाँ पे मैं आपको वैलिडिटी का सिस्टम बताऊँगा। तो जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखेंगे कि जो है इस तरह से ये आपका GeM certificate हो चुका है। यहाँ पे पहला देखिए, पहली मशीनरी मेरी आ रही है, फिर यहाँ पे दूसरी मशीनरी आ रही है जो मुझे रिपेयर करवाना है, और यहाँ पे तीसरी। तो ये एक ही बार में तीनों का सर्टिफिकेट लग गया है। हालांकि तीनों के बिल अलग अलग बनेंगे, तीनों बिल के साथ ये सर्टिफिकेट लग जाएगा। मतलब हर बिल के साथ ये दो पेज का जो चार पेज का कॉपी है ये हर बिल के साथ लगेगा। तो इस तरह से आपकी रिपोर्ट जो है Non availability report मानी जाएगी। और यहाँ पे आप देखिए validity generated on thirty first January, thirty first को हमने इसको जनरेट किया है और ये वैलिड कब तक है, दो मार्च तक, यानी कि पूरे एक महीने तक जो है ये सर्टिफिकेट वैलिड रहता है। इस एक महीने के पीरियड में आपको इस मशीनरी का जो है मशीनरी को रिपेयर करवाना है या जो भी सर्विस है उसको अवेल करनी है। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपको दोबारा से सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा।